जीवन में प्रसन्न चित्त वही है जो स्वयं का मूल्यांकन करता है, दुखी बहे है जो दूसरों का मूल्यांकन करता है। सूत्र के अनुसार जितना निंदा करने वाला दोषी होता है, उतना ही दोषी निंदा सुनाने वाला होता। व्यक्ति को अपनी कमजोरी और राज किसी को भी नहीं बताने चाहिए। जो मनुष्य समझदारी, ईमानदारी, वफादारी तथा जवाबदारी ये चार शब्दों का मर्म समझ गया तो उसका जीवन सार्थक हो जाएगा। अकर और अभिमान एक मानसिक बीमारी है जिसका इलाज डॉक्टरों के पास नहीं, कुदरत और समय के पास है। तारीफ करने वाले बेशक आपको पहचानते होंगे, मगर फिक्र करने वालों को आपको ही पहचानना होगा। जो अपने सपनों पर भरोसा करते हैं, भविष्य उनके लिए सुनहरा होता है। मनुष्य के जीवन का सबसे सच्चा मित्र उसका होता है। सत्संग दुखों को घटाता है, पापों को नष्ट करता और जीवन को सुधारता। मनुष्य को जीवन में दो चीजें नहीं करनी चाहिए, झूठे व्यक्ति से प्रेम और सच्चे व्यक्ति के साथ खेल। क्रोध और आधी दोनों बराबर शांत होने के बाद ही पता चलता है कितना नुकसान हुआ। जीवन का सबसे बड़ा अपराध किसी की आंख में आंसू आपकी वजह से होना और जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि किसी की आंख में आंसू आपके लिए कहना। जो लोग अहंकारी है वे दूसरों से अच्छी बातें नहीं सीख पाते हैं। ज्ञान लेने वाला व्यक्ति गुरु और संत के सामने विनम्र रहेगा तो वह सारी बातें अच्छी तरह समझ सकता है।
मोबाइल लेने के बाद अक्सर कुछ लोगों को एक ही बात का अफसोस होता है, काश कुछ दिन और रुक जाते तो और अच्छा मॉडल मिल जाता। टीचर स्टूडेंट jokes टीचर, बताओ दुनिया गोल है या छपटी? चिंटू, दुनिया न गोल है न छपटी, मेरे पापा झूठ नहीं बोलते हैं, वे कहते हैं कि दुनिया टू बी कॉन्टिन्यू भिखारी, कुछ खाने को दे दो। बाबा आदमी, बाबा कल की रोटी खा लोगे? भिखारी, हाँ खा लूंगा। आदमी, तो कत आना, अगर हारना हो तो आज के मैच में ही हार जाना सह लेंगे, थोड़ा दुख दर्द पर फाइनल में सिर्फ जीत ही एकमात्र विकल्प है।
आठ साल के एक बालक ने एक दिन अपने पिता से पूछा, पापा पापा, कॉल गर्ल किसे कहते हैं? सवाल सुनकर पिता चकरा गया और हड़बड़ा कर बोला, बेटा वो वो ऐसा है टीचर। तुम इतनी देर से स्कूल क्यों आए हो? बच्चा, मम्मी पापा लड़ रहे थे। टीचर, वो लड़ रहे थे तो तुम क्यों देर से आए? बच्चा, मेरा एक जूता मम्मी के पास और दूसरा जूता पापा के पास था।
शादीशुदा आदमी कहे कि वो सोच कर बताएगा तो इसका सीधा सीधा मतलब होता है वो अपनी पत्नी से पूछ करे बताएगा। आंखेदार पति रेडियो पर विधि था। पत्नी, क्या सुन रहे हो जी? पति, मोदी जी के मन की बात। पन्नी, मेरी तो मन की बात कभी नहीं सुनते। एक दिन पनपू सड़क पर जा रहा था कि तभी एक चिड़िया उसके सिर पर बीट करके उड़ गई। रुमाल से सिर साफ करते हुए पप्पू बोला, भगवान का लाख लाख नुए शुक्र है कि चोर ने एक आदमी को बाजार में घेर लिया। आदमी, मुझे घर जाने दो। चोर, तेरी जेब में जितना भी पैसा है सब निकाल के दे दे। आदमी, भाई साहब जेब तो खाली है, कहो तो कर दूं। पत्नी, तुम मुझसे कितना प्यार करते हो। पतिया, शाहजहां से भी ज्यादा। पत्नी, मेरे मरने के बाद ताजमहल बनाओगे। पति, मैं तो प्लॉट ले भी चुका हूँ, पगली देर तो तू ही कर रही है। सात सितंबर। टीचर, तुम तो पढ़ाई में बहुत कमजोर हो, मैं तुम्हारी उम्र में गणित के इससे भी कठिन सवाल हल कर लेता था। सोनू, आपको अच्छे टीचर मिल गए होंगे सर, सबकी किस्मत इतनी अच्छी नहीं होती। शर्मा जी ने अपनी पत्नी से कहा, अगर मैं मर जाऊं तो तुम सामने वाली फैमिली को जरूर बुलाना। पति ने पूछा, क्यों? शर्मा जी, उनके घर की औरतें। लड़का, क्या तुम मेरी सैलरी से गुजारा कर लोगी? लड़की, मैं तो कर लूंगी, पर आपका क्या होगा?